नमस्कार मेरा नाम गौरव अगरवाल है और टीवी नैन भारत वर्ष के इस मेगा शो त्रिकाल दर्शी दोहजार चौबीस की भविश्वाडी में आप सभी का बहुत स्वागत है अगर आप अभी से इस उधेर बुन में लग गए हैं कि आखिर आने वाला साल आपके लिए कैसा होगा तो रिमोट थोड़ी देर के लिए साइट लग दीजे क्योंकि मेरे साथ इस वक्त देश के सबसे बड़े 24 त्रिकाल दर्शी मौजूद हैं देश, दुनिया, राजनीती, वार, लव, मैरेज, लाइफ, कुछ भी ऐसा नहीं होगा जिसके बारे में आज ये भविश्य वक्ता आपको ना बताएं सबी त्रिकाल दर्शियों के पास एक फ्लैग है, एक बोर्ड है जिसमें एक तरफ लाल रंग है तो दूसरी तरफ हरा है बताने की ज़रुत नहीं कि इसका मतलब क्या है फिर भी बता देता हूँ अगर आपका जवाब पॉजिटिव है तो ग्रीन दिखाएं और अगर नहीं तो लाल रंग प्लीज अपने आपके हाथ में जो बोर्ड है आप दिखा दीजे ताकि हमारे दर्शक समझ जाए कि लाल और हरे रंग का वो बोर्ड कौन सा है आप देख सकते हैं इनके हाथ में जो है तो शुरवाब विदेश की सबसे बड़ी शक्सियत से होगी जी हाँ प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी क्या 2024 में हैट्रिक लगाएंगे इसी सवाल से इस शो की शुरुवात होगी लेकिन उस सवाल पर जाए इनसे राय ले आपको प कुछ सरकारे गटबंदन की भी है लेकिन उसके बाबजूत कोई भी इसको मैच नहीं कर पा रहा है तो इसी सवाल से आप लोगों के साथ शुरुवात करता हूँ प्लीज आप लोग अपना बोट बताएगा 2024 में क्या प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी की हैट्रिक लगेगी ये तो अद्बुत हो गया शोग की ओपनिंग ये अपने आप में ग्रांड हो गई और इससे अच्छा क्या है कि जल्दी से राय लेनी शुरू करते हैं श्रिमाली जी बताइए सबसे पहले आप लेता हूँ 2024 बोदी सरकार के हैट्रिक के लिए साक्षात ब्रह्मा जी भी अब नहीं रोग सकते हैं इसके पीचे कारण उस यशेश्वी प्रधान मंतरी की लगनेश मंगल की दशा वो जिवन में जिस वक्त इंसान के लगनेश की दशा आती है वो हर मोगाम पर अपना पर्चम लहरा द देते हैं तो मोदी जी को प्रधान मंतरी बनने से ब्रह्मा भी नहीं रोग सकते हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि भागेश साथ में है और भागेश नीचका भी हो लेकिन अपने मित्र के साथ हो उच्चका फल देता है और दूसरी बात एक और जो मुझे कहनी है कि नरेंदर भाई मोदी अनुराधा नक्षत्र में जनम लेते हैं जिसका स्वामी शनी देव है और रिशी पराशर कहते हैं यदि जनम नक्षत्र का स्वामी D10 के अंदर आ जाए D10 में आ जाए D9 में आ जाए तो ये एक अधभूत बात हो जाती है जो है तो सबसे बड़ी बात हो यह है कि 2024 में जहां पे चुनाफ के हम बात करें तो साटन जो है वो ट्रांजट कर रहे हैं पूरवा भाधरोपदा नक्षत्र में मोदी जी के कुंडली में इस समय पर मंगल में शनी की दशा चल रही है मुझे लगता है कि इनके लिए थोड इसलिए बनेंगे क्योंकि एक तो उनके जो मंगल की महादशा चल रही है इसके कारण और साथ में भागेश भी लगन में साथ में बैटें और शनी उनके पबलिक हाउस में सुराशी में है तो वो आगे जाके काफी जो सैने शक्ती है हमारे देश की वो भी बढ़ाएंगे विदेशों से जो संबंद है उस पर आऊंगा में उस पर आऊंगा लेकिन अभी वो हैट्रिक लगाने जा रहे है आपके पिता बेजान दारु वाला इतने मशूर अस्ट्रोलोजिस्ट आप बताए कारण क्या है वह सब बता रहे हैं बनेंगे लेकिन क्यों बनेंगे जो इसी भी स्थिती में रोक नहीं सकता मगर फाइनाइंस और एकनोमी पर उनको थोड़ा ध्यान देना चाहिए मगर देश को उस उंचाई पर पहुचाएंगे पूछे ही नहीं ही इस कमेंग बेक विद ग्रेट मेजॉरिटी एक नया यहां पर अंगल आ गया आप बताए ये कि आपका भी कोई कैलकुलेशन है इसके बारे में केंद्र में दो बड़े ग्रेह ऐसे लग रहे जिसे सारे ग्रेह अपनी अपनी जगे लेके बैठ गहें कि जीतना तो आप नहीं है चौथे भाव में शनी बैठे हैं सब्तम भाव में गुरू बैठे हैं जो कि लोगों का मासस का होता है और 5-11 पे भी राहू केतू की दृष्टी है लेकिन सम्हाव जब ये एलेक्शन होंगे उस ट्राइम जो ट्रांजिट होगा वो बिलकुल उनको ग्रीन सिगनल देता है युद्ध की हम बात कर रहे हैं और एक युद्ध जो 2023 में शुरू हुआ एक युद्ध जो 2022 में शुरू हुआ रूस और यूकरेन और इस्रेल और गाजा जरा वार की बात कर लेते हैं हम क्योंकि एक ताक मैं आपकी सामने रखना चाहता हूँ देखे रूस यूकरेन वार म देखिए ग्रह योगों का जिस प्रकार से परिवर्तन हो रहा है और निरंतर सभी ग्रह एक राशी पर जाते जा रहे हैं 30 मार्च 2025 को सारे ग्रह एक राशी पर 6 ग्रह हो जाएंगे और केतू की द्रस्टी भी रहेगी इसलिए भारत में जो युद्ध होगा वो 30 मार्च 2025 के बाद होगा और इससे पर दोजार जोवीश तीस मार्च 2024 में कैसा रहेगा वर के लिए 2024 में भारत में कोई युदध नहीं होगा लेकिन दूसरे देसों में युद्ध की चीक है, फॉना जल्दी से एक लाइन, बढ़ेगी घटेगी? मुझे लगता है बढ़ेगी, अपना काट दिखाईए इस्रेल और हमास की जहां तक बात करें, इस वर इस नोट सबसाइडिंग तिल 2024, डिसेम्बर इस्रेल और हमास की जहां तक मैं बात करूँ तो मुझे लगता है कि कुटिन फिर से आ सकते हैं, वार रुकेगी रूस यूक्रेण की? नहीं रुकेगी, जल्दी से माम, जल्दी से मेरा ये कहना है कि एप्रिल में के आसपास 2024 में और भी देश इसी साथे जुद में और और होंगे? जी, बिल्कुल यूद जो है, वो बढ़ता हो, नजर आ रहे हो, साथ की साथ में बूलूँगे, अगर आप यूक्रेण और रश्या की बात करें, वहाँ पे मुझे फिर भी थोड़ा बैलन्स रखता है, पर गाजा की बात है, तो हमास का काफी है तका कात्मा हो होगा in 2024, लेकिन युद की अगर हम बात करें, युद भी बन नी हो रहा है, दोनु ही जगह में स्थान पे बन नी हो रहा है, युद नहीं बन हो रहा है, मेरा काड़ है ग्रीन, मतलब युद कम होंगे, जो होना था, वो हो चुका है, अब सम्मान के साथ विदाई चाहते है पोतिन और जलेंसकी, इसके साथ एक मैसे जैसे ही व्रशव राशी में देवताओं की गुरू ब्रहशपती जाएंगे, शनी और गुरू का चार दसका संब्द भारत की भूमिका से युद शान्ती के साथ बंद होने के कागार पर चला जाएगा, जल्दी से, देखिए जो गजा और इस्राइल इसके बारे में बात करना चाहूंगा, अभी जो गोचर की स्थिती है, उन दोनों के पास में लीडर्शिप की कमी है, और युद करने के लिए लीडर चाहिए, तो ये अंत्यसा शने शने युद भी साथ शने शने युद शने युद शने युद हमें उसके खूब साउधानी रखनी चेए, लेकिन दुनिया में वार्श हो रही है, लेकिन शनी का साल है, तो मुझे लगता है कि वो उसी लेवल पे धीमे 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 ग्राजविली मतलब जो है, निम हो सकती है, या वैसे ही देह सकती है, लेकिन उसमें मुझे ऐसा यह साल अच्छा रहेगा और वर्स रुकेंगी इस से जादा मैं होते हुए नहीं देख आप क्या देख रहे हैं मैं क्योंकि 2024 जो मारा समवत लग रहा है नया अप्रिल से मंगल राजा है शनी मंत्री है और 2025 में शनी राजा है और मंगल मंत्री है तो यह दो वर्ष का मेरा प् खाये देता है और जब भी मंगल और शनी साथ में होते हैं शांतिपून तरीके से नहीं होगा हमारे भारत में भी हमें जनता में भी कहीं न कहीं कोई आंदोलन कुछ ऐसी चीज़े स्ट्रेस फुल देख अब एक ऐसी चीज जिस पर बात करते हैं जिस पर बहुत जादा लो यह एक फाक दिखाता हूं मैं जल्दी से एक फाक दिखाता हूं आपदाओं के लिए देखे साल 2020 में भारत की धरती साल 2020 में 61 बार भूकम से कापी है जबकि साल 2023 में अब तक 124 बार भूकम पा चुका है यहाँ पर सब के पास रेड़ है बहुत जादा यहाँ आपका मिक्स है आप दोनों के पास ग्रीन है श्रीमाली जी आप ग्रीन दिखा रहें मतलब आपदाओं के लिए यह वर्ष अच्छा है मतलब आपदाओं नहीं आएगी इसके पीछे अगर दो तिन कारण आप देखें तो देवताओं के गुरू ब्रैश्पती बेश राशी में और उसक अच्छी खबरे आएंगी आप क्या दिखा रहे हैं रेट क्यों कि जो बहुत की कुणली जो व्रेश लगन की कुणली यह कन्या लगन की कुणली उनका नक्षत्रमाग नक्षत का तीसरा चरन है उसके स्वामी केतु है और अगर भारत की कुणली देखते हैं तो चंद्रमा की महादशा चल रहे है जिसके करना बाढ़ आने के उमीद है जादा नहीं आएगी नुकसान नहीं हो सकता लिए ठीक है इधर सर आप बताई आप ग्रीन दिखा रहे हैं जो प्राकृतिक आपदाए हैं उसको लेकर के घबराने की ना तो भारत को जरूवत है ना विश्व क सबसे ज़्यादा घबराने की जरूवत है वो मनुष्य जनित जो समस्या है जैसे की विस्थापन युद के कारण ब्राय युद्ध के कारण बस्थापन और शरणारतियों की समस्य उस पर खाहे हैं वो सबसे ज़्यादा चाहिए युद्वरेज सेगमें बात करते हैं नस्तूर जी आप क्या दिखा रहे हैं नहीं मैं यह दिखा रहा हूँ कि आप दाय आएंगी उसमें अकस्मात ज्यादा होंगे और हवाई मुसाफरी में भी ध्यान रखना चाहिए और वैधर जो है वो इतना ज्यादा चेंज होगा कि ख आने की बात नहीं है एक्चल जो दोजार चॉबिस के साब से जो हम कुंडली बना रहे हैं या जो वर्ष प्रवेश का हम पोलते हैं पिंगल समवत है तो यह अपने आप में युद्ध का और आक्रमड का घोतक होता है इस बार का जो वहाने वो नौका है वो भी उत्पादन प्रवेश का आप दिखातारी काम ब्या सकते हैं और कहीं ना कहीं रेल दुर गटना प्लेन का दुर ना यह हम देखेंगे हम बिमारी भी देखें अब आप अप अब देखा रही हूं कि नाचरल के लिए जैनवरी से मार्च दोहजर चॉबिस के बीच में अर्थके बहुत म मेजर इंपक्त रहेगा और इससे कॉस्ट और वेजिटेबल से फूट यह आप मेंगाई बने की बात करें मैं आरो दिवाजी आप क्या आप क्या दिखा रही है रेड़ ग्रीन आइटिंक ओवर अगर हम देखें तो मुझे लगता है यह लगता है यह लगता है यहां पर व और अगर मैं इंडिया की बात करूं तो यहां पर स्थितियों में बहुत ज्यादा ड्रास्टिक आप देखें कि देखिए 2023 में जिस तरीके से बहुत आप देख रहे थे कि एक महने में कई बार बहुक पाई थे इस तरीकी की स्थिति नहीं रहेगी थोड़ा बहुत तो रह तो साटन विंड को भी रिप्रेजेंट करता वेस्ट डारेक्शन को करता है तो मैं यह अपर अगर हम इंडिया की बात करें तो साइक्लों जाने कि साब बारे में बात करें बद मुझे असा लगता है कि हवा से रुलेटेट पलूशन होना साइकलों जाना यह है और जो भी अगला सवाल राहूल गांधी मोदी के बाद राहूल गांधी दो हजार चौबिस राहूल गांधी के लिए अच्छा होगा उनको नई काम्याबिया मिलेंगी राहूल गांधी कुछ अच्छा करेंगे या उनके लिए वहां से बुरी खबर रहेंगी दिखाए आप लोग जड़ा अपने अपने बोर्ट्स जल्दी से दिखाए यह देखिए यह देखिए एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला अच्छ कि अनके लिए अनके लिए पॉजिटिव नेगेटिव दोनों रहने वाला है दो हजार चौबीस का जो वर्स है यह सनी का वर्स है आठ अंग है और दो हजार चौविस में दो प्रवल योग बन रहे हैं बुद्ध और शुक्र की यूती से लक्ष्मी नाराण योग वर्स के आरभ में ही बन रहा है मंगल और सूरि की विती से पराक्रम योग बन रहा है राहुल गांधी की कुंडली में यूती है कि वो कभी भी प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे का बी बी प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे ये तो बहुत बड़ी भविश्वार्दी सब्सक्राइब नक्षतर के तीसरे चरण में जर्म है और शनी की ढाईया का प्रभाव भी साथ जनवरी तहीं से यह सबसे important बात है रहेगी और जिसका जनम नक्षतर का स्वामी डी 10 के अंदर अस्टम भाव में चला जाए और उसके धीवन में सिवाय स्ट्रगल असफलता के कुछ नहीं होता अरे तो बिना स्ट्रगल के सफलता कहा मिलती है निल जी इन पिस्ट्रगल करो लेकिन जो देश आप मुझे बता रहे हैं प्रधान मंत्री नहीं बनेंगे प्रधान मंत्री नहीं बनेंगे और दूसरी बाती है कि उनकी कुंडली ये कहता है कि उनको दूसरे की उससे कमाई से चलना है, जैसे मेरे फिताजी किंग है, मेरे माताजी कुईन है, something like this, but खुद की आरिंग, सेल्फ आर्ण जो एक प्रेस्टिज है, ओरनर है, that is not there. सर आप बताई, आप ग्रीन दिखा रहे है, राहूल गांदी पर्धान मंत्री बनने जा रहे हैं से? समेटने में काम्याब रहेंगे, जो लोग काफी वर्सों में कॉंग्रेस पार्टी छोड़ के गए हैं, निश्चित रुप्स पुतार रहे हैं, मतलब पॉजिटिव खबरे हैं राहूल गांदी के लिए, इधर और बी कोई पॉजिटिव है, बताई, आप बताई, आप बत करेंगे राहूल गांदी की राहूल गांदी की अफिक 스ट ऐलेक्षन भी आएंगे, और अगर स्ट्रांग ऑपोजिशन बनता जाता है, तो आपका जो सेंटर में अगर आप रूल बी कर कर रहे हैं, तो आपके लिए कठिन जो है डगर रहती है, डूसरी चीज राहूल गी स्टेट एलेक्शन भी आएंगे और अगर स्ट्रॉंग ऑपोजिशन बनता जाता है तो आपका जो सेंटर में अगर आप रूल भी कर रहे हैं तो आपके लिए कटिन जो है डगर रहती है दूसरी चीज राहू की दशार शुरू होने वाली राहूल गांधी की एंड ऑफ 2024 से राहू अपनी राश्री का है और पॉलिटिक्स का कारेक होता है राहू राहूल गांधी का वहाँ से एक जो नहीं शुरूआत होगी एक पर्चम ले रहा है तो जितने उनके लोग है उनको वो ग्यादर करने की कोशिश करेंगे परहां नहीं कर पाएंगे प्रॉपर तरीके से और एक चीज में आप पर बोलना चाहूंगी पीम के योग नहीं है बट मुझे वो बेटर करते हूं नजर आ रहे हैं दोहजार चॉबिस में क्योंकि आश्म निम्रोलजी और जाता है कि टू फोर और एट के जो कॉम्बिनेशन के लोगों के क्योंकि आठ नंबर का साल है तो इस समय पे उन्होंने जो पहले पास्ट में मेहनत की है और उनकी रालीज और सब इतना मेहनत करने के बाद में फेल हुआ है लेकिन दो हजार चॉबिस में राहूल गांधी को इंचिक एक बार फिर से आप लोग लिखाईए अपने फ्लैग में राहूल गांधी पर अभ अपने आप में दर्शाता है आगे बढ़ना यानि कि ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि उन्होंने पास्ट में जो भी मेहनत की है मेहनत का तो कर्म प्रधान साल है तो मेहनत का फल अवश्य हर किसी को मिलेगा चाहे वो राहूल गांधी क्यों ना हो तो यहां बात करते हैं उनक अब डिफेंस के बारे में आपको एक बताता हूँ और फिर अपने तमाम लोगों से बात करूँगा देखें एक इंडियन डिफेंस के बारे में कहता है कि 9 साल में भारत ने दूसरे देशों को 16,000 करोर के रक्षा उपकरण बेचे हैं अपने बोर्ट जो अपने आपके हाथ में हैं बताइए डिफेंस जो भारत का है डिफेंस सेक्टर भारत का वो आने वाले 2024 में उसके लिए 2024 कैसा रहेगा बताइए 2024 अच्छा यहां पर रेड एक दो कैमरामें फोकस करिये भाई यहां पर देखे एक दो रेड है बाकि सब ने जल्दी से बताइए रट क्यों दिखा रहे हैं अगर हम कुंडली की बात करते हैं तो फैबरी से लेके मे तक कराहू का पिरेट रहेगा उसमें और राहू को हम मलेज भी कहते हैं और किसी फॉरें एलिमेंट जो जिसे कि अरबिक डिसेंडेंट होते हैं जो बार्बरिक इसे लोगों का इंडिया पर थ्रेट है और इसके अलावा अगर हम देखें कि इंडिया को साउथ के एरिया में सिक्यूरिटी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है टेरिस्ट अटाइक हो सकते हैं स्पेशली नॉर्थ वेस्ट इन साउथ इस्ट आप आप ग्रीन दिखा रही है जी बिल्कुल ग्रीन दिखा रही हूँ क्योंकि इस साल जो है शनी का साल है वैसे भी ये साल मंगल का क्योंकि अगर हम हिंदी जो उसकी बात करते हैं हमारा हिंदी जो साल होता है उसमें जो राजा है वो मंगल है और मंत्री शनी है तो ये मंगल का साल रहने वाला है और मिस्तान के लॉट शनी बनते हैं और 24 जनवरी 2020 याद रखिएगा 24 जनवरी 2020 में शनी मकर राशी में और 17 जनवरी 2023 में शनी कुम राशी मायते और शनी ही विस्पोटक सामगरी चाहे है वो किसी भी प्रकार के हाथियार बनाने हो वो मंगल और शनी गंतरगत आते हैं और शनी इस वक्त 2025 के एंड तक कुम राशी में रहेंगे मूल्त रिकॉन राशी में भारत आने वाले समय में रश्या अमेरिका और फ्रांस किसी पर भी निर्वर नहीं रहेगा आप निर्वर बनेगा आप रेट दिखा रहें क्यों इसका कारण यह है कि इस साल 2024 में भारत की जिन ज पूरे विश्व में एक सनातन विरोधी लहर उठेगी 2024 में जो पच नहीं रहा है जो पिछले 15 सालों से भारत तरक्की कर रहा है ना तो सनातन विरोधी भारत विरोधी इंडिया विरोधी नहीं भारत विरोधी ताक्ते जो है वो वैश्विक इस तर पर एक होंगी कोई मु जितनी भी देश हैं जिसके साथ हमारी बॉर्डर्स हैं वो डिस्प्यूट और बढ़ेंगे आकरमन होंगे पर हमारी फोर्स इतनी मजबूता इसे सामना करेगी कि लोगों को पता चलेगा कि आंतकवात का खात्मा हो सकता है और हम लोग और ज्यादा आत्मा निर्बर बढ़े यह देखते हैं और एक पाक्त आपके सामने पाकिस्तान में कोई भी प्रदानमंत्री पांच साल का कारेकाल पूरा नहीं कर पाया है कोई भी सरकार अपना कारेकाल पूरा कर पाई अपना जंडा दिखा यह अपना बोट दिखा यह पाकिस्तान स्टेबिलिटी रहेगी कि न माप्त हो जाएगा उसके तीन हिस्से हो जाएंगे और उसमें दो हजार पचीस में एक इससा भारत में आगर करके समलीत हो। आप बढ़ी बडी खबरे दे रहे हैं, पाकिस्तान के तीन हिस्से हो जाएंगे. और जो पाकिस्तान के हालात है वो और बी ज्यादा बद से बत्तर होने वाले हैं आने वाले टाइम में और जो एलेक्शन की बात है जैसे आपने का कि पांच साल तक सरकार कोई भी नहीं बना पाया तो आने वाले टाइम में भी जितने टाइम अभी लोग रहे हैं उतना भी टाइम नहीं रहे हैं यहाँ पर पाकिस्तान के बात करें तो पाकिस्तान इंस्टेबल रहेगा क्योंकि पाकिस्तान के तीन तुग्रे इतना साथ वो पाकिस्तान वो फेड़ साफ इतना साथ वा पाकिस्तान यहँ गाज पर फटूर रहेगा स्ट बरा रहने के लिए जरूर का मॉटगेज होगी इनकी प्रॉपर्टीज और चीज़ रूसनाद जो में प्रॉब्लम आएगा जिन बहुत बढ़ी बात करें आपके पार्किसान में जो एलेक्शन होंगे वेलेक्शन से मिक्स रिजल्स आएंगे और भूराबर है और रहें एक्षान को फिनांशल एड कहीं से मिलते वे दिखाई देती है लेकिन पॉलिटिकल इन्सार एक कारण हो सकता है कि वेस्टेट इंटर पाकिस्तान के जो ग्रह है उसके लिए वो नेगेटिव है उसको आर्थिक फाइनिशली उसको सपोर्ट नहीं मिलेगा बहुत महिंगाई बढ़ेगी और सेक्टर्स सारी तरफ से नीचे की तरफ ग्राफ जाए तो कोई भी हल्प नहीं करेगा यह जो आजादी का दिन था प तो भाइडन जो है वाले हैं तो सुथ दुरूप से पाकिस्तान को सपोर्ट यहाँ है तो वह भी पाकिस्तान को सपोर्ट करेगा तो भारतीय जो राजनीतिřिक दिगज है उन्हें पाकिस्तान के प्रति विस्येस policy बना के सावधान रहना चाहिए अन्यथा दो हजार चौबीस में 28 अप्रेल से लेके 19 जून के बीच पाकिस्तान समय खत्रा हो साथ अच्छा देखिए एक हमारे साथ मशूर निमरोलजिस्ट शुएता जुमानी जुड रही है और सीधे उनसे बात करते हैं श्वेदा हम बहुत हम बात करने लगातार आज़ा कंट्री इंडिया की प्रिया मोधी की राहूल गांदी की लेकिन मैं आप से क्योंकि अभी जो करेंट टॉपिक है वो है पाकिस्तान और पाकिस्तान में होने वाला इलेक्शन इंटरनाशनल जो भारत के रिलेशन्स है आपका कैल्कुलेशन क्या कहता है इस बारे में पाकिस्तान में एलेक्शन हो नहीं हो उनकी तो हरत खराब है यह साल और भी तकलिफ दाया भी होने वाला है पुरे जब के लिए होने वाला है उनके लिए तोड़ा ज़या वाला है और इंटरनाशनल स्परक्षान भारत के कैसे रहेंगे बह्रत के रिलेशन। जब हम एड़ करते हैं तो, India comes to number 3 और बारत के रलेशन, in fact, जिए इन्दी एक है जिनके all over relations भी अखे रहेंगे और we are lucky few, जिनके पस problems भी अगाने वाली हैं, compared to the rest of the world. अब एक नया चेहरा आने वाला है वो है दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल प्लीज अपनी अपनी काल्कूलेशन के इसाफ से अपना अपना ये फ्लाग या अपना बोर्ड उपर उठाएं यहां भी बहुत सारे मेक्स हैं उधर ग्रीन जादा है इधर रेट जादा है इधर मेक्स है मैं आपके पास नहीं आए आप रेट क्यों दिखा रही है बिल्कुल मैं इसलिए भी बता रही हूँ आपको क्योंकि अगर अर्विंद केजरिवाल जी की कुंडली देखें तो शनी नीच का है और जो 2024 का वर्ष है वो पूरी तरह शनी पे ही डिपेंड करता है जिनकी कुंडली में शनी अगर बहुत अच्छा प्लेस्ट है उन्हीं को यहां पर विजय मिलेगा तो आप कह रहे हैं 2024 उनके लिए अच्छा नहीं रहेगा क्योंकि उनकी गुरू की दशा खतम होके शनी की अर्विंद केजरिवाल जी वाले जो सुन रहे होंगे जूरूर आपको कंसल करेंगे केजरिवाल के लिए 2024 बिल्कुल सही नहीं जाएगा इसका टोटल है नाइन और इनकी कुंडली में शनी और चंद्रमा का नीच शनी के साथ जो विश योग बन रहे है वो इनके जेल जाने का भी योग बनाएगा ख़ड़ी बात कह रही है विकज उनकी कुंडली में जो गुरू का राहू का है उनके ओवर कॉंफिटेंस को बढ़ाएगा और उनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रहेगी उनके डिसीजन्स बहुत कंफ्यूज रहेंगे बहुत रॉंग चलेंगे तो ये युक्ती आंट उनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है कि सर आप तो यहाँ पर रेड गिर्खा रहें ग्रीन दिखा रहें आप भी रेड दिखा रहें तीनों पूरे रेड़ी साथ में बैठे में दिखा रहें इसके पीछे कारण है कि जुबान इंसान की जुबान ही उसे सक्सेस दिलवा फोर्त हैं जनता के साथ जुड़े विख रहतें और जनता के मुद्टे पॉलिटीशन उठाते हैं फोर्त हाउस जनता होने के करण उसके लोड मंगल बनते हैं जो नीच राशी के 12 ऑस लीगल कॉंपलिकेशन के गर में है तो चनता के मुद्धों को उठाकर एक बार दूसरी बार ये मुक़्ेमतरी बन गए लेकिन अगले 5 साल में इनके लिए इतनी मुसिबत आने वाली है 2024 उनके लिए बहुत चुनोतियों बरहा रहेगा आरोपों का उनको सामना करना पड़ेगा पर उनकी भारती राजनीती में प्रासंगिक्ता बनी रहेगी और वो आरोपों से बाइस्जद भरी भी जरूर है देखिए अगला साल दो हजार चौबेस शनी का साल है अर्विन केजरिवाल का ये जो साल रहेगा अगला वो चनोतिय पूर्ण रहेगा लेकिन कहीं न कहीं न कहीं उन पर कई अरोप भी लगेंगे कहीं ऐसे ऐसा क्यों होगा अलिकेशन भी आएंगे क्योंकि देखिए उनका जो दशा बन रही है जो उनके गोचर में देख पार हूं मैं तो वह मुझे काफी स्टगल करते वे नजर आते हैं ल रेशानी आएगी लेकिन सब्ता बनी रहेगी अर्विंद केजरिवाल की जो कुंडली है ना जो जनता का भाव होता है राजनीतिग्य के लिए तो वह बहुत स्ट्रॉंग है शुक्र बुद्ध और गुरू है और अभी ट्रांजिट में भी हम देखे तो इनका दशम भाव तीन-तिन शुप ग्रहों के दिरिश्टी दशम भाव पर पढ़ रही है जहां कुंबराशी है जिसमें शनीदेव है और केंद्र त्रिकोड का राजियोग यह बहुत शुब है यह निश्यद है कि चुनौतियां तो आएंगी लेकिन उन चुनौतियों से बहुत आसानी से प 10성 ठील से अ क hes a weh चे के चैईनीज आनिमल से उन हुझ रही है रो है मंकी और इस कि जो लिए 3 अनिमल साइन जो मैं स्टरी करने हूं वह मंगी और उस्किज जो डारेक्शन है साउख्वेस है सौप वेस डारेक्शन में जो स्टार में उनकी जो ये नबर नाइन स्टार बैट गया है तो वो उनको किसी भी तरह के ट्राबल से इजली निकाल सकता है और जहां तक बना वो उनके लिए अच्छा रहेगा अच्छा रहेगा और उनको चीन हमारे लिए बहुत बड़ा बुद्धा है चाइना के बारे मैं आपको बताओं चीन किस तरह से यहां पर डेट ट्रैप में अपने आप दुनिया के देशों को फसाता है चीन का कर्ज पाकिस्तान केनिया जांबिया लाउस और मंगोलिया जैसे देशों को बरबात कर चु ठीक है शुडवात यहां से करते हैं यह मिक्स काड रहेगा इनकी जो रिलेशनसिप रहेंगी वो काफी मिचल भी रहेंगी और साथ-साथ कहीं नी तो कहीं चीन कोशिस भी करेगा कि हाँ इंडिया से थोड़ा सा अपनी दुश्मनी निकाल सकी क्योंकि अगर मैं बात करूं ब्रीहसपती की तो ब्रीहसपती शुक्र की राशी में आ जाएंगे माई के बाद और जो नौर्थ-ऊंस्ट के कांट्रीज हैं अगर मैं बात करूं तो चाइना नौर्थ में आता है तो यहां पर वहां से डिफिकल्टीस दिख सकती है आपको क्या दिखता है आप रेड दिखा रहे है ग्रीन मेरा रेड है रेड है क्यों कि मुझे नहीं लगता कि इनके रिलेशनशिप में सुधार आएगा क्योंकि धीरे धीरे जब प्लैनेटरी पोजिशन जो मुझे दिख रही है राहो केतु का प्रभाव रहेगा और चाइन और इंडिया का रिलेशनशिप मुझे नहीं रहेगा श्रीमाली जी आप क्या दिखा रहे है कितना बढ़िया कॉम्मिनेशन है कि व्यापार ऐसा कैसा चल रहा है भारत और चाइना में लेकिन जो सीवा है वहां पर विवात है इस विवात का आगे कोई समाधान 2024 पे नहीं ह जाएगा ओके आप डिखा रहे हैं ग्रीन दिखा रहे हैं मैं मिक्स दिखा रहे हैं क्यूंकि इनकी एकॉनमी बैक सब्सक्राइगी इनके ऊपर वाइरस अटाइक का कुछ एक दुबारा से बिमारी को दुबारा आ सकती इस्पेशली जुलाई से लेके मिड नेवेंबर के पीछ में चाइन एक जाएगा इंचाहइड का इनफे जस्फ़ हैं मैं ढοओ हुआ हैं और हल्कि सी बीडेशस नीस्टाइं आक के मामले में इंडिया के बारत के बिदेश्ज़ों के साथ दूसरे देशाओ के साथ संबनी कैसे रहेंगे दोजार चौवीस में प्लीज अपन 24 भारत का देशों, दूसरे देशों के साथ, आप अपने बोट प्लीज क्लियर दिखाए, उपर दिखाए, क्योंकि कैमरा आपको इस वक देख रहा है, समझ पाएंगे लोग कि कौन क्या कह रहा है, बजल दी बताईए, आप क्यों कह रहे हैं ग्रीन, अच्छा और आपके बहुत ही भैतरी रहने वाला है, इंडिया बिल ग्रो, इंडिया विल राइस देखे बारत का विरोदनी बारत के यसश्घी प्रधानमंत्री के विरोध के कारण संबंध विगाड होंगे। लेकिन 30 मार्च 2025 के बाद बहुत जन्धन का किहानी होगी 30 मार्च 2025 से पहले भारत का कुछ भी बिकड़ी 30 मार्च 2025 बड़ी टाइम लाइन दे दिये आपने आप बताइए आपका टैरो काट क्या कहता है प्राइब रेट रेट अपने आपका टैरो भी दिखाए है एंड टैरो अभी मैं निकालती हो एंडिया के जो है वो अपार्ट फॉम चाइना को अगर हम छोड़ दे तो बाकी सब देशों से बहतर आपका क्या है और और कार्ड भी न्यूट्रल कार्ड है और डिफेंस क्यों क कई देशों को जो है वो हेल्प किया प्रदान किये तो उसी तरह से फॉर्ण रिलेशन जो है वो मजबूत होंगे मजबूत होंगे ठीक है इधर और को आप लोग क्या दिखा रहे है मैं रेट बिल्कुल मजबूत नहीं होंगे इस वर्ष भारत को अपनी फॉर्ण रिलेशन को बहुत समाल के रखना पड़ेगा पहले तो शुक्र की अंतरदश है शुक्र कंबस्ट है लगनेश है इसी के साथ जो इसमें एहम के टकराओ किसी कंट्री के साथ बहुत जादा हो सकते है मैं आप क्या दिखा रहे हैं बता रहिए हूं कि मैम रेड़ ग्रीन अच्छा रहेगा अबी भारत के रुजान रहेगा क्यों कि मोग सितारे क्या कहते हैं सितारे भी पॉजिटिव ली जो भारत की कुंडली भी आ रही है चद्रमा की महादशा है प्रिए जया वहाँ है तो बिल्कुल इन्वेस्मेंट बढ़ेगा इधर एक और ले लेता हूं कमेंट आप लोगों से लिया मैम से लिए चल दी लेकिन लिंग खराब डेफिनिटली होंगे सीमा से जुड़े हुए जितने कि देशे तो आप तो खराब बता रही हैं आप ग्रीन दिखा रही हूं लेकिन ठीक कर लेंगे कहीं न कहीं मैच बिटाएंगे लेकिन स्ट्रेसफुल रहेगा और अब बात करते हैं उनकी जो मा अनुष्ट के नारे के साथ सत्ता में आई और इस वक्त भारत की राजनीती में बहुत एहम नाम है पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बेनर जी जल्दी साब लोग अपने बोर्स दिखाईए अपने अपने कार्ट्स आखिर आप उनके बारे में क्या सोचते हैं रे में बहुत ज्यादा सपोर्ट नहीं दिख रहा है और केंद्र में भी अगर जब सूर्य ग्रहन योग में आ जाता है इसका सारल भाशा में मतलब क्या क्या वो पॉलिटिकली अब डाउन होंगी या फिर आप उनको अपलिफ्टमेंट देखती उनके पॉलिटिकली डाउन ही वैसे उनका देखा जाए तो overall जो होरोस्कोप है बाई बर्थ उसमें ग्रहन योग में बेशक से है सूरे लेकिन इस शनी उचका भी बैठा हुआ है और देखा जाए तो शनी जो है कर्मस्थान का स्वामी है तो इसका सार क्या है गेन हाउस में शनी चलेगा तो इनके लिए कुछ बेटर रिजल्स जरूर लेकर आ रहा है दो हजार चाहिए मेस लगन की कुडली है और साथ यहां पर बताना चाहेंगे यह बहुत ज्यादा बोल्ड लेडिज जिजने कहते हैं बहुत अच्छा है बहुत अच्छी बीकर रहे हैं मगर कहीं भी अगर दोका खाती है तो उने के साथ मंगल इनका बहुत उच्छा है इसकीवज़े से बहुत अच्छी होगी कलेर बताई günह ब्रृव टरइए-ख्र सफलता में परेशानिया ज्यादा रहेंगी और जैसे दशम का उनका शनी है तो शनी एक परमान इंडग्रे है क्योंकि बहुत लंबे समय के बाद वो परिवर्तित होता है तो उनको बहुत सनई सनई दीरे सफलता मिलेगी लेकिन सफलता मिलेगी और यह साल जो उनका 2024 होगा उ 175 परसेंट ये कौन सब परसंटेज है नहीं मतब सबसे ज़्यादा अत्य उत्तम काम करेंगे और पूरे राज्यों को बहुत विकास करेंगे उनको आने से कोई रोक सकता नहीं ऐसा मेरा मनना है शीज अनस्टॉपबल शीज अनस्टॉपबल शीज अनस्टॉपबल आप भी मा जब 2019 पे चुना हुए थे तब मैंने का था अब की बार चौकेदार बंगाल 17 के पार और वैब अव गैलोत की हार बंगाल में 18 सीट जहांता मुझे याद है मोदी जी ने ली थी इस बार ममता बैनट जी को फाइदा मिलते हैं नजर आ रहा है लेकिन वो बंगाल से बाहर कुछ करें मतलब दोजार चौबीस अच्छा नहीं रहेगा उनके लिए चौबीस से लेकर दोजार चौबीस तक आइधिंक इतल नौट बेको दोजार चौबीस तक शास्त्री जी आप आपकी क्या करने पहली बात यह है कि ममताव एनर्जी जी कि हम बात करते हैं अब उनका राजनीतिक जीवन समाप्त हो गया अस्त हो रहा है अच्छा अब वो इस वार की छोड़िये कभी मुखमंत्री वापस नहीं बनेंगी अरे मुखमंत्री की लडाई तो दूर है दोजार चौबीस में क्या होगा चौबीस में सब खताम उनकी कहनी सब खतम आपके पास ग्री जरी 1955 उनका डेट ऑव बर्थ है जिसका टोटल भी आठ अंक बन रहा है तो यह साल उनके लिए बहतरीन रहने वाला है टायरो प्रेडिक्शन भी है और प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट भी वो रह सकती है एक सरवे में खुलासा हुआ है कि राष्ट्रपती चुनाउं में जो बाइडन को निकी घली हरा सकती है ट्रम्प की लोग पृता भी बड़ी है तो निकी हली आएगी या ट्रॉम्प आएंगे जो बाइडन के सामने यह देखना होगा और क्या कहती है, कैल्कुलेशन, क्या कहती है, गर्णा हमारे तमाम तरकाल दर्शों की वहाँ तो दो बारा, दो बार से यदा तो राश्च्वती बन नहीं सकते हैं जो बाइडन नहीं आएंगे ट्रम तो बन चूँ, एक बारा सकते हैं बिकॉस ट्रम पिस टोटली कंट्रोल बाइ जुपिटर एंगे तो ट्रम आएंगे और नहीं पॉलसी नहीं निती लाएंगे तो मुझे लगता है, यह विल बी विनर बट विद वेरी ग्रेट फाइट बाइड जो बाइडन ओके आपका क्या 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 क्लेशन है ट्रम आने के चांस यो है पूरे-पूरे बन रहे है लेकिन मिक्चर है तंप नहीं कह सकते पका नहीं कह सकते आपकी गड़ना भी पका नहीं कहती आप कंव... आप गदा रहे हूं जो बाइडन नहीं नहीं जो बाइडन छे क्यंक वाले है मुझे ऐसे लगता है जैसे सर ने बताया कि कोई थर्ड परसन ही चुनकर आएगा जैसे उनका हम तोटल बताते हैं मुझे निया चुनाव ही होगा जो बहुत बुड़े हो गए हैं और थोड़ा सा उनके हेल्थ इशूस भी नजर आ सकते हैं इस साल में तो मुझे ऐसा लगता है कि ट्रम्प के दुबारा आने के चांसेज है नहीं तो निकी इस आल्सो आ स्ट्रॉंग यह बात आप लिख लिजिए इस वार अमेरिका की राष्टपती कोई महिला बनेगी यह आपने बड़ी भविश्माली कर दी यह बात पुने में कह रहा हूँ आप बड़ा न भईया सबसे बड़ा रुपईया और रुपईया यानि मनी के हिसा रहेगा 2024 पैसे आएंगे या पैसे जाएंगे कैसा रहेगा 2024 इसके लिएज से प्लीज आप लोग सब लोग दिखाएए क्या है आप लोगों का प्रेडिक्शन क्या कहते हैं सितारे पैसो के लिएज से दो हजार चौबीस कैसा रहेगा दो रेड हैं बाकी सब ग्रीन हैं मैं शुरुवात से शुरू करता हूँ प्लीज साश्त्री जी आप तो ग्रीन दिखा रहेगा देखे धन की दरश्टी से ये वर्ष बहुत बढ़िया रहने वाला है ब्यापार की व्रद्धी होगी लेकिन पांच राशी के जो लोग है मक कर कुंभ मीन कर और व्रश्चिक इन्हें बहुत मेहनत करना देखी मुझे लगता है कि पहली बात हो जुपिटर जो है काल पूरुष की कुंडली में फर्स्ट हाउस में रहेगा फिनांस के लिहां से अच्छा रहेगा बट अगें शनी का साल है तो शनी मीन्स हाड़ वर्क जैसा भी कर्म आप करेंगे अगर आप पूरी तरीकी से भागे पर डिपेंडनेंट है तो डेफिनेटली कुछ नहीं मलेगा तो यहाफ टुवर्क मिक्स रहेगा मतलब ठीक है शनी का साल है दर चौबिस का टोटल आर्ट होता है शनी का साल है राक्स तो रिचिस और रिचि दिविस से में है अच्य चल रहे है लेकिन फीर रहेगा अच्छा रहेगा उच्छा रहेका छयर पर बदertoald करते कि टॉक्त उन और को तो इस साल के जो चार्ट के सापसे अगर मैं एलिमेंट्स को स्टड़ी करूं तो सारी एलिमेंट्स प्रेजन नहीं है और जो एलिमेंट्स करता है वेल्थ को 2024 में वह वाटर टोटली मिसिंग है तो वाटर की स्केरिसिटी की वज़ा से पैसा कमाना बहुत ही मुश्किल होगा अच्छा रहेगा बहुत अच्छा रहेगा तो आप जितना जाद अपने कारे में इस साल फोकस रहेंगे, आप उतना उन्यती करेंगे, डेफिनेटली मुझे लगता है, लोगों में न्यू बदलाव आएगा जी, बिल्कुल पैसे आएगा और अपने आपको हर कोई ट्रांस्फॉर्म करने की कोशिश पैसे आएगे, मैं जी कुथान और निम्नवर्ग के लोगों के लिए नहीं पॉलिसी जाएंगी, धन वृदी के उनके लिए योग बनेंगे, महनत करेंगे तो अच्छा रहेगा, महिलाओं के लिए, होटेल, इंडेस्ट्री हो गया, आपका कॉस्माटिक्स हो गया, आपका फार्मा इंडस्ट ठीक है, बहुत अच्छा, यह बड़ी इची बात है, कमाएंगे भी और खर्च भी करेंगे, जल्दी, बिना खर्च की पैसे का मज़ा का है, यह वाला यह ग्रीन रहेगा, पॉजिटिव रहेगा, जिसको रिटन नहीं आ रहेगा, इस साल इनको रिटन मिलेगा, प्रॉफि बिथुन, कर्क, व्रिष्टिक, बकर, और कुम राशिवारे लोगों के पास पैसा नहीं ठीकेगा, एक बात और, हर इंसान चाहता है कि महंगाई बड़े, जो उसके पास सोना, संपती, जमीन है, उसके भाव तो बढ़ने चाहिए, लेकिन जो हमें खरीदना है, उस पे उस लक्षिना बढ़ती शंक में जल भरकर थोड़ा इत्र डाल दीजिए, और स्री सुक्त का पार्ट करते हुए, अगर विष्टू जी और लक्ष्मी जी पर अभिशे किया जाए, तो उस गर से महालक्ष्मी कभी जाए नहीं सकती, और जिस गर में शान्ती होती है, वहाँ समर पर दे दिए, बताइए, पिर, और जो लोग अभी नौकरी कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि वो नौकरी छोड़कर करके बिजनस में आ जाएं, उन लोगों को बहुत अच्छी होपर, जो स्टार्ट अप प्लान कर रहे हैं, उनके लिए अच्छा है, स्टार्ट आप वालो स इनिमल हजबंडरी और डाइमंड सेक्टर से लोगों को बहुत ज्यादा काम मिलेगा, और मैं श्रीमाली जी से बिलकुल सहमत हूं, विश्णु जी और लक्ष्मी जी की उपासना करें, एक घी का दीपक अरपन करें, और दूसरा क्या है, जो धान आएगा, वो संचित भी ह बढ़ेगा, तो एक अति सुन्दर पिरियड है, बहुत सुन्दर पिरियड है, दोजार चौबिस, आपकी हिसाब से भी दिखाईए जड़ा, बोट दिखाईए अपना, जी ग्रीन है, और दोजार चौबिस, अच्छा रहेगा, क्यों अच्छा रहेगा, उसका कारण बता कि जो व्यक्ति उपाय करें, तो क्या करें, एक हनुमान मारूति इस्तोत्र का पाठ करें, या बजरंगबान का और भगवान शिव का, लेकिन उससे पहले ओम गंगणपताई नमा का एक माला नित्य करें, निश्चित रूप से धनधाने में ब्रिद्धी रहेगा, जल्दी क्या बात है, बहुत अच्छी बात कि अब, रेट और ग्रीन? करते हैं, तो आपके हाथ में जो चीज नहीं आ रही, या संघर्ज जादा हो रहा है, तो वो काफे चीज़ बहुत अच्छा रहने वाला है, क्योंकि साल की जो कुंडली है 24 की शुक्र और बुद्ध देख साथ है, और बुद्ध यहां लाभेश है, लाभ भाव का स्वामी है, तो इनसान दिमाग से पैसा कमाएगा, इस वर्ष आप अपने दिमाग का जितना जादा यूज़ करेंगे, और एक बात और है क्योंकि बारवे भाव का स्वामी भी शुक्र है, तो आप उसी के अनुपात में खर्च करेंगे, अपनी लगजरी पे, अपने शौक बहुत बहुत गलत चीजों में भी लगा देते हैं, और एक बहुत चुटा सोपाय, क्योंकि शुक्र है, तो मा की अराधना कीजिए, देही सवभाग्य मारुग्यम देही में परमम सुखम, रूपम देही, जयम देही, यशो देही, द्विशो जही, जो साल भर इस मंत्र से मा की अ कहीं से आकस्मिक मोटा धनलाब पका होगा, लेकिन अची ख़र आप नहीं दिये, लेकिन खर्चे साथ में ये बात जरूर है, देखें, एक्वेरियस में शनी होता है, तो लिक्विड कैश फ्लो में दिक्कत है, वो कैसे है, क्योंकि मीन राशी में रहु है, तो थोड़े ख आक दिखाना चाहता हूं, दिखा ये जरा PCR, अब देखें, 2030 तक ये कहती है, SNP Global Ratings की रिपोर्ट की भारत 2030 तक दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकॉनमी बन जाएगा, आप भारत की एकॉनमी के लिए बात करते हैं, देखाई आप लोग अपने अपने बोट्स, भारत क की अर्थवेवस्ता, 2024 में आगे बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, और यहां देखिए, ऑल्मोस ग्रीन है, एक दो को छोड़कर, मैं रेट दिखा रही है, मैं आप मिक्स दिखा रही है, इधर सर आप रेट दिखा रहे हैं, पहले मैं रेट वालों से ले लेता हूं, बता जादा बढ़ जाएगा, कि गरीबों के इसलिए रहना मुश्किल हो जाएगा, बहुत बड़ी बात, गरीबों के रहना मुश्किल हो जाएगा, आप रेट दिखा रहे हैं, ग्रीन दिखा रहे हैं, ग्रीन क्या बताई, देखे, आँ साल के अंत तक 2024 में भारत जो है, वो as a सुपर पार इमर्ज होकर आएगा फिनांशल जीडीपी बढ़ेगा देश का इंपोर्ट इक्सपोर्ट बढ़ेगा और इंफलेशन की बाद रहेगी तो एकॉनमी इस डिखा रहे हैं तो एकॉनमी बढ़ेगी लेकिन महंगाई की अगर हम बात करें तो महंगाई भी उसी के सा पार इसा है कि एकनॉमिक बढ़ेगी और इस्थितियां राजनीतिक जो होंगी वह बहुत अच्छी होंगी लेकिन जहां तक आरतिक स्थिती की बात करें वह महंगाई बढ़े मभी बढ़े सुद्रूप से जो फाइनेंस की स्थितिती यह वह फाइनेंस मिनिस्टर के आथ रहती है निर्मला सिता रमन का चलित बहुत ज्यादा खराब चल रहा है उस वज़े से उनकी वज़े से भारतिय और व्योस्ता को थोड़ा नुक्सान की स्थिति भी रहेगी महेंगाई महेंगाई 2024 में बढ़ जाएगी आप आप बताएं कि आप क्या दिखा रही रेडिया ग्रीन मैं मुझे लगता है कि 2024 जो है मिला जुला साल जाने वाला और उसकी कहीं वज़ा है देखें स्टेबिलिटी लाने वाला साल है विश्पूपटल पे हम बहतर होते हैं डॉलर लेकि आपको क्या लगता है मुझे यह लगता है कि स्टेबिलिटी लाने वाला साल है लेकि मैं आप ग्रीन दिखा रही हूं क्योंकि शेयर मार्केट जो है वो काफी जादा यहां पे नहांस होने वाला है बूम मिलने वाला है डेफिनेटली इंडिया की एकोनामी बहुत बेटर ह होगा प्राइज बहुत जादा हाइप होने वाले हैं दो हजार चौबिस में बहुत जादा बढ़ने वाला है गोल बेइंवेस्ट करना चाहिए मैं जल्दी से जल्दी से शेयर मार्केट में काफी उच्छा लाएगा शुरुआत जो साल की रहेगी वो थोड़ी सी गिराव यह बहुत अच्छे जाएंगे और जितने भी धर्ती के नीचे वाले परदार्थ हैं उससे अगर हम शनी रागुका एफेक्ट देखें तो बहुत जबर्दस बढ़ी बढ़ी टिप देरी ही माम आप लोग लगता है आप लोग लगता है आप लोगता है इसे बात करनी पड अब करनी टरह से इंवाल्व होगा वह बिल्कुल प्रॉफित नहीं कमा पाएगा आप रेट दिखा रहें हैं बिल्कुल स्टाग्ज की पॉफीटिबिलीटि के लिए यहा और मैज़ाएं के लिए मैं बिल्कुल ग्रीन दिखा रही हूं और मैटल मैंटाने एका अप इड्रीज यादा के लिक में अपने अपने ऑड़ दिखा किये हैं अदेश यादाहुओ ग्रीग रेगउर Whether लैकिसि रेड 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 बृजी के लिए जोका आएगा ये आएगा इनका 2029 के बाद उसके बाद वो ऐसा चम के गेवांची उससे पहले उनके लिए कुछ नब बहुत कठी ने डगर पंगट की मैं क्या है आपके आपके इसाब से क्या है आप रेड दिखा रही है और रेड हाँ बताइए एक लिए 2024 बिल्कुल अच्छा नहीं जाएग इनकी 10th house में चुसूरे केतू, चंत्र केतू की जो अमाज सेती थी और ग्रहन योग आ रहे हैं और केतू की महादर्शा चल रही है जिसके कारण इनको हार का सामना करना पड़ेगा क्यों आपकी green क्यों कह रही है जी मैं green इसलिए यहाँ पर बोल रही हूँ क्योंकि इससे जब भी हमने calculation की है और हमने उनकी कुंडली देखी है तो उसके साब से मैं यही बोलना चाहूंगी हाँ वो काफी better perform करेंगे 2024 में एक दिक्कत जो उनको सबसे जादा main आने वाली है वो यह आने वाली है कि वो अपनी party को संजोने में ही यहाँ पे लगे रहेंगे बहुत जा यहाँ पे क्या रहेगा वो यह रहेगा कि अपनी strategies जो भी maintain करेंगे वो काफी हद तक उससे implement कर पाएंगे मैं आप क्या दिखा रही है तो red दिखा रही है वो तो बता रही है अच्छा रहेगा आप बता रही नहीं क्योंकि उनके लिए जो struggle कह रहे है कि 2023 जिस तरीके से था 2024 लग भगवैसा है इससे भी बुरा ही आप कह सकते हो क्योंकि कोई ऐसे stature बनके वो बहार आएंगे ऐसा मुझे बिलकुल नहीं लगा आप क्या दिखा रही है red या green क्यों मुझे ऐसा लगता है कि UP में अब opposition की जो जगा है वहां पे धीमे धीमे आम आपी पाती का थोड़ थोड़ा entry हो सकते क्यों कि योगी जी की सत्ता नहीं है अग्रेश मजबूत नहीं है उनके सर्ग्रह मजबूत नहीं और आप तो कहरें मजबूत है ये क्या है मचकर प्रती एक चंद करनों से समुचे अंधकार को नश्ट कर देता है आगर हम एसा कंट्री इंडिया की बात करें भारत देश के लिए आने वाला साल 2024 कैसा रहेगा इन त्रिकाल दर्शियों की गढ़ना के मुताबिक इनके कैलकुलेशन के मुताबिक तो मुझे लगता ये बहुत अपने आप में बहुत कुछ कहेगा और जल्दी से आप लोग अपने अपने बोर्ट दिखाएए भारत के लिए देश के लिए 2024 क आपने बोर्ट दिखाएए भारत के लिए 2024 कैसा रहेगा प्लीज आपने बोर्ट दिखाएए और यहां को आपको कैप्चर करेगा मिक्स रहेगा सबसे पहले तो जहां जी क्योंकि देखें जिसे मैंने बताया कि शनी का साल है तो शनी संबंदी चीजों में बहुत अच्छ अच्छनल राहु जैसे 11th house में है तो exceptional gains रहेंगे मतला बहुत अच्छा रहने वाला है बहुत अच्छा रहेगा लेकिन dairy products और जो आम महेंगाई है उसमें थोड़ा सा इश्यों महेंगाई में इश्यों आसकता आप रेट दिखा रही हैं यह स्ट्रेट इस लिए दिखा रह चलेंगे तो internal इतने प्राब्लम चलेंगे जो उससे प्राब्रे आप तो डरा रही है और आपके हाथ में यह क्या है पहला कार्ड निकल कराया है Queen of Queen of Swords का कार्ड जो यह कहता है कि बहुत ज्यादा एक छवी जो है भारत की अब तक जैसे बहुत ही विनम्र देशों की तरह है वो चवी बहुत चेंज हो जाएगी और दूसरा कार्ड जैसे बोलते ना कि बहुत ज्यादा ओपरचिनिस्ट लोगों की तरह हमारी चवी और तीसरा कार्ड यह बताता है कि हमारी फाइनेंशल जो हम लोगों की डिपेंडेंसी की हम बहुत लोग आए और इंवेस्ट करे क्योंकि शनी का साल है तो ओईल से रूलेटर जितने भी चीज़े हैं आपकी भूमी धर्ती से रूलेटर जितने भी चीज़ें और साथ के साथ एंटरेंबेंट हो गया अग्रेकल्चर हो गया आपकी यह सारी चीजे बहुत अच्छी जाए तो मिक्स रहेगा लेकिन जहां पर दिक्कत आएगी वह आएगी अगर यह साल आजब भारत के लिए हम देखें तो जो कंट्री जांसे थोड़ी से डिस्प्यूट हो सकते हैं हो सकता है मन मुटाब हो चीज़ों को मोदीजी बैलन्स करने की कोशिर जरूर करेंगे कुछ हत्ता कर लेंगे बट मुझे नहीं है उसका दोनों का कारण बता दिरहां कि इस साल जो शुरुवात है राजा मंगल है और सनी मंत्री है मंगल को भूमी पुत्र कहा गया है और ब्रस्चिक लगन के जातक जो है श्रीमान प्रधान मंत्री जी है तो अधिपती जो है वो मंगल है तो कहने का ताथ पर कि अच्छ अभी बोला 2024 कैसा रहेगा 2024 मेहंगाइ़ के अगर हद से देखते तो महांगाई तो कही न गाई था आपर्चे डीटी मिलेगी जॉब के भी बहुत अच्छी चांसे मिलेगी यह यह पार के विने अच्छे तरग तरगा मगर मेहंगाई बहुत जदा पड़े जिसके मेला जुल जो जमीन है, जमीनों में इजाफा होगा, बिल्डर्स बढ़ेंगे, बिल्डिंग्स बढ़ेंगी, और इनके रेट भी बढ़ेंगे, अगले जो नेता आने वाले हैं, उनके लिए क्या यहां पर खबरे हैं, अच्छी खबर है, बुरी खबर है, और उनका नाम है विहार के पर ग्रीन है और बाकी अधिकतर यहां पर रेड है, बिकस मुझे लगता है कि नितीश कुमार के लिए मिक्स रहेगा, बिकस राजेडी के साथ, ये, ही इस अच्छी हेडिंग फॉर लोगसभा एलेक्शन, जो कि मुझे नहीं लगता कि मोधी जी को टकर दे पाएंगे, अधिक पंचमेश की जब भी कोई दशा आते हैं, तो हमेशा चेंज़े लेकर आते हैं, तो no doubt change नहीं है तो अभी क्या रहे गा नितिश कुमार के लिए, प剛剛 24 मुझे लगता है, मिक्स रहेगा है, यह तो मिक्स बताते है, आप क्या बता रहे हैं, रैद बता रहे हैं, य। जो है जो सप्तम्भाव का कारक है वो राजनीती में गड़ बंदन तो दिखा रहा है लेकिन राहू गेतु के प्रभाव और जो साथ ये गुरू और शनी का सिक्सेट एक्सक्राब है वो ने टिकर नहीं रहने दें पता ये निति शुमार के लिए ग्रीन है और यहां पर यह हेल्प करने वाला है क्योंकि देखे बुद्ध जो है उनके भागे में है और दो हजर पचीज तक शनी भी उनके भागे में बने रहेंगे तो ये टाइम उनके लिए फेवेरेबल है ये बात अलग है कि उनके सामने कौन कॉम्पिटीट आप क्या दिखा रहे हैं आप क्या कि लाल के हसीन सपने तक ही सीमित रहेगा नितिशे कुमार का भविश्य क्या बात करें दोजार चॉबिस में इनकी कुंडली में बने हुए चांडाल दोश के कारण ना ये घर के ना गाट के कभी एक जगब रिस्तिर नहीं रह सकते हैं इसी वज़े से इनको एक बहतर सलाक कि जरूत है मेरी भविश्यवानी है कि गट बंदन की जितने भी नेता है उनका भविशे 2024 में नेगेटिव है ये तो इन्होंने पूरे गट बंदन के भविश्वानी कर दी आप क्या कह रहें अभी जो गोचर चल रहा है नितिश कुमार जी का बिल्कुल भी फेवरेबल न अन्यता ना तो राजनितिक दलों के बीच ना जनता की बीच स्विकार नहीं ने श्विकार ही नहीं नहीं लाकी सथ जो चल रहा है लालूजी के सं वही उनको इस खुरसी से उतार ना दे उनका उनको ध्यान रखना चाहिए ये तो आप बड़ी बात कह दिया आपने आप आप कुछ गह रही है जो ग्रह गोल्चर उनके दिखा रहे हैं जिस हिसाब से कन्या लगन की कुंडली बनती है उस हिसाब से मुझे ऐसा दिखाई देता है जो उनकी पावर रही है दो हजार तैस में दो हजार इकीस में वो कम होती वह दिखाई देती है अपको क्या लगता एग मिक्शर लेंदिया लिए औरowा चंद्रमा मनोबल का मानशिक्ता का चितका चिंतन का कारक ग्रह यह उनका ध्वस्त पड़ा हुआ और भाग्यस्तान पे जो है उनको यह आगी नहीं कोई कुछ किना चाहता है जल्दी जल्दी छोटा सा इनका चंद्रमा जो नीच कहना इसी वज़े से अपनी बातों में टिकत कि इसका साथ देते थोड़ी देना पलट जाते तो इसलिए इनके साथ में आप इंप डिखा रहे हैं दिखाए लेगरें दिखा रहा है ब्लकुल नितिश कुमार जी की राहू की माहधशा चल रही है शुक्र की अंतर चल रही है राहू अपनी राश्टी का शुक्र यहां पर मैं दिखाऊंगी जैसे कि अब नंदता जी ने बोला उनकी दशाओं के बारे में बात करी तो यहां पर अगर उनका वीनिस उचका है तो उन्हें काफी जादा लक्शुरीज को रिप्रेजेंट करता है वीनिस और अगर हम साल का टोटल देखते हैं भले ही आठ बनता है लेकिन 24 भी आ रहा है उसमें 6 नंबर शादी को लेकर काफी लोग परिशान रता है डॉन्छ लोग परिशान रता है जो बहुत दिनों से बिचारे परिशान हैं शादी नहीं पारी 2024 उनके लिए कैसा रहेगा माई गॉड सब कह रहे हैं शादिया सब की हो जाएंगी 2024 क्यों कह रहे हैं देवताओं के गुरू प्रैशपती विवाह के कारक होते हैं कामपती जीवन और संतान के कारक होते हैं जब वो स्वैम, शुब और मांगलिक कारियों का अधिपती मंगल के गर में बिराजमान है, अप्रेल तर और एक बैसे वो मेरिटर लाइफ के कारक शुकर के गर में चले जाएंगे, तो ऐसी कौन सी ताकत है जो शादी होने नहीं देगी, शादी होने के योग ज़रूर माम आप बताईए, आप भी ग्रीन दिखा रही है, क्यों? बिल्कुल अगर हम 2024 की बात करें तो अंक ही शुकर का है, तो लव मैरिजेज, मैरिजेज जिनके शादी बहुत इन से नहीं हो पा रहे थे, सभी की शादी होने की बहुत चांसे हैं, ठीके, माम आप क्या दिखा र करनता है, तो जहां पर अर्चेने हैं या अर्टकले आ रही थी अभी तक का, वो सारी समाब तो करके विभा के योग बहुत अच्छे बने शुकर करते हैं, कि इस साल कितनी शादी होंगे, ऐसा तो होता नहीं कि किसी की शादी रुख जाए, हर साल शादिया तो होती हैं, ल लेकिन 2024 का साल, जो आप बता रही है, कोई उपाए है, शनी से जुड़ा हुआ दान करना एक उपाए है, लेकिन इस साल मुझे लगता comparatively कम होंगी उतना नहीं, आपने निराश कर दिया मैम, तो आने वाला वक्त स्वास्त के लिहाज से, 2024 स्वास्त के लिहाज से कैसा 2024 सेहत के लिहाज से, सेहत मन रहेंगे लोग, सेहत पर असर रहेगा, क्या-क्या दिखा रहे हैं, आप लोग दिखी, मैम आपके दिखा रही है, रेड, आप मिक्स दिखा रही है, रेड, ठीक है, मिक्स, ये ये तो ज्यादातर रेड दिखा रहे हैं लोग, ये एक यहाँ प लुमिनेशिया, अस्थमा और रात को नींद नान अनिंद्रा ये लोगों में बहुत ही बढ़ जाएगी इंक्लूडिंग बीपी एन एंग्साइटी उपाय क्या है उपाय है उपाय हनुमान जी साब जाए और तेल नारियल सिंदूर हनुमान जी साब को अरपन करें और लेप निश्चित रूप से इनसान को मानसिक विमारी देगा इसका कारण आपके आसपास का वात्रावन आपको शुद रखना होगा दूसरा शारीरिक हेल्थ खराब करने के पीछे कारण शनी का कुम राशी में होना इनसान के लिए शारीरिक रूप से हड़ियों का दर्द पास सबसे अच्छा साधन है योग और प्राणायम इसकी न केवल बाते करें बलकि सुबह इसका अनुसरन करेंगे तो निश्चित रूप से आप शारीरिक को मानसिक रूप से कस्ट मुग दोसरा ठीक है आप मैम क्या कह रही है रेड और ग्रीन बिल्कुल रेड कह रही हूं हेल्थ के लिए और बेंटल हेल्थ के लिए जैसे अभी सभी ने बताया कि डिप्रेशन वगर की प्रॉब्लम बढ़ सकती है उसके लिए चोटी से रिमेडी बताना चाहूंगे कि गंगा जल में अगर हल्दी या चंदन को डालके अप तिलक कर तो आप इन सब चीजों से बच सकती है यह वर्ष जो है सहत के साब से मानसिक सहत काफी कठन रहेगी और में टल स्टेंट इसपेशली जो हमारा नया समवत्साश शुरूगा उसमें क्या होगा कि मंगल राजया शनी मंत्री है तो पुलिस, आर्मी, एंड प्रजा यह कॉंट जब होंगे तो वो मेंटल जो उत्पात होता है एक मानसिक सहत बड़ा चैलेंजिंग रहेगा मेंटल आसपेक्ट है जो है आप देखेंगे इस साल बहुत बढ़ने वाले क्योंकि यह साल जो है काफी जादा जो यंग जेनरेशन उसमें साड़नेस भी लेकिया है जून के मह समेडी यह है कि यह साल जो है वह इंफिनिटी और मेंटेशन का साल भी ए तो मैंटेशन के लिए जो आपके सुबह के थौट्स होंगे जैसे आपके विचार होंगे वैसा आपका दिन बनेगा सोने से पहले और सुबह के थौट्स को ध्यान रखिए मेंग दिम तेंक